हेलो फ्रेंज, आज हम कंपैरिशन करेंगे पोको M2 Pro में, ओरियल में नार्जो 10 में और देखते हैं कि दोन में से कौन सा फोन है बेस्ट आप लोग के लिए तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं तो सबसे पहले हम बात करते हैं डिस्प्लेशी, तो पोको के डिस्प्लेश है 6,67 ची रेजलीशन है 1083, 24 पिक्सल और इसमें आईपी celsius डिस्पे का यूजिव दिया गया है और येल में के डिस्पली है 6.5 इंच की रेजुरेशन है 720 मेंटिपार 1600 पिक्सल और इसमें IP Celsius डिस्पली का यूज़ किया गया है डिस्पली की मामले में पोको आगे है तुकि इसमा को फूल HD में डेजुरेशन दिया गया है बात करते प्रोसेस की तो पोको के स्नेप रेहन का 720 G का CPU रेंच की गहार Hoytukur का और उसमें 99 मेंटिश का Fin Fat और इसमें GPU है 618 का और येल में का प्रोसेस है इसमें बेँपढ़ से गेमी भी कर सकते हो बात करते हैं उपटी स्ट्रीम की तो दोनों का सीम हैं अदों 10 और बाद क्रिया आगा है और फेंग और यह लोग दोनों के तो प्लस प्लस तूपन है लिया में चुकु अंधर बाद क्रिका सब्सक्रालों के रियल्बा कि energy range on वाइर क्या क्युग करते हैं Charger के मामने में पोको आ गए हैं बार कते हैं सीम की तो आप दोनों फॉरों में दो सीम साथ मिश्टिकाल डार सकते हो ट्रीपल सुगो आप्ट्सन दिया गया है और कॉनेक्टेटिए दोनों में धरची फॉर्ज के हैं और दोनकी बार्ट से में एक साल की बात करते है गलास की तो पोको में है गोरिला का फार प्रोडेक्स से बना हुआ है और बैक सेट भी गलास ही है और यल्मी का गलास से गोरिला का फ्री प्रोडेक्स से बना हुआ है और बैक सेट प्लास्टिक दी गई है बात करते है रेम की तो पोको में रेम है चार्जबोर 6GB की और रेलमी में है चार्जबी की अगर आपको के साथ जाते हूं इसमें आप अच्छे गेमें भी कर सकते हो फास्ट चार्जिंग का स्पोर्ट भी मिल रहा है और फूल एक्षिट में डिस्प्लेज भी मिल रहे है तो और आप देख लेना कि आपको कौन से फोन पसंद आता है